जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। All Exam Place पे आप सभी का स्वागत है। कल एक बेहतरीन आंदोलन हुआ, एक बेहतरीन पैदल मार्च निकाला गया इंदौर के छात्रों द्वारा, मध्य प्रदेश के छात्रों द्वारा। बहुत शानदार इस पैदल मार्च में भर्तियों के लिए आवाज उठाई गई। मुद्दे जो थे वो मैंने पिछले वीडियो में आपको बताए हैं। बेरोजगारी भत्ता दो, भर्ती प्रक्रिया में सुधार करो, टाइम से वैकेंसी दो, पीएससी का जो ओबीसी वाला मुद्दा है वो हल हो, पीएससी की जो परीक्षाएं अटकी हुई वो सुचारू रूप से हों, नई वैकेंसी आए, MP SI, पटवारी, वन रक्षक, आपका लेबर इंस्पेक्टर, बहुत सारी ऐसी भर्तियां हैं जो विगत 2017 से अटकी हुई हैं। इन मुद्दों की मांग को लेकर, इन मांगों को लेकर ये पैदल मार्च निकाला गया, जो कि बहुत शानदार था। हमने भी इसमें पूरा समर्थन किया। All Exam Place की टीम हमेशा से आ, समर्थन करती आ रही है ऐसे छात्रों को जो अपनी आवाज खुद उठाते हैं, सरकार के खिलाफ आवाज उठा रहे हैं। ऐसे सरकार जो छात्र हैं इनको All Exam Place का पूरा समर्थन है। तो क्या एक जो क्वेश्चन है माइंड में, सभी के क्वेश्चन आ रहा होगा कि जो कल आंदोलन हुआ और ये जो सत्याग्रह चल रहा है अभी तक, अगर मांगे पूरी नहीं हुई तो 27 तारीख को जो है वो पैदल मार्च निकालकर भोपाल तक जाने की तैयारी है। इंदौर से भोपाल तक जाने की तैयारी है छात्रों की पैदल मार्च के रूप में। क्या सरकार, जो कल आंदोलन हुआ जिसमें लगभग लगभग 5000 प्लस जो थे बच्चे थे, 5000 प्लस बच्चे थे उस आंदोलन में, तो क्या सरकार को इफेक्ट पड़ा होगा? क्या सरकार उससे झुकेगी? उससे झुककर क्या सरकार जो है वैकेंसी देंगी, भर्तियां निकालेंगी? सबके मन में क्वेश्चन आ रहा है। मेरे मन में भी ये सवाल है कि इतना प्यारा जो आंदोलन हुआ, दैनिक भास्कर ने, भोपाल दैनिक भास्कर ने फ्रंट पेज पे कवर किया है, इंदौर दैनिक भास्कर ने फ्रंट पेज पे कवर किया है उस आंदोलन को। आ, मैं साथ ही साथ बात करूं अन्य मीडिया जैसे लल्लन टॉप हो गई, बड़ी बड़ी एबीपी न्यूज हो गई, आज तक हो गई, इन लोगों ने उस मुद्दे को दिखाया, एनडीटीवी हो गई, इस मुद्दे को बहुत अच्छे से दिखाया है। ट्वीट पर काफी चीजें वायरल हो रही हैं। मैं अगर बात करूं विपक्ष की तो विपक्ष विपक्ष भी जो है सरकार पर लगातार हमलावर हो रहा है इस मुद्दे को लेकर। मैं बात कर रहा हूं कांग्रेस की तो कमलनाथ भी जो है ट्वीट कर रहे हैं, जीतू पटवारी भी ट्वीट कर रहे हैं इस मुद्दे पर, साथ ही साथ आम आदमी पार्टी से पंकज सिंह भी इस मुद्दे पर ट्वीट कर रहे हैं। तो जो विपक्ष है वो भी सरकार पर क्या है धीरे धीरे हमलावर होता जा रहा है इस मुद्दे को लेकर। तो क्या जो है सरकार इस मुद्दे पर झुकेगी? क्या सरकार अब जो वैकेंसियां अटकी हुई हैं वो टाइम से निकालेगी? क्या इस सरकार को भर्तियां निकालनी चाहिए? अब अगर अभी भी डिले हुआ तो सरकार को इससे क्या नुकसान होगा, ये सरकार अच्छी तरह जानती है। MP SI 2017 के बाद से, मैं बार बार हर वीडियो में बताता हूं, 2017 के बाद से आई नहीं है कोई भर्तियां ढंग से। 2018 के बाद से पीएससी ढंग से नहीं हो रहा है। पीएससी एक ऐसी परीक्षा थी जो हर साल टाइम पे होती थी, हर साल वो होती थी, लेकिन अभी ऐसी हालात हो चुके हैं कि चार साल से अते पते ही नहीं है। 2023 भी आ गया, कोई सिलेक्शन नहीं, कोई फाइनल रिजल्ट नहीं, कोई इंटरव्यू नहीं, कोई रिजल्ट नहीं।
तो क्या सरकार को इन मुद्दों पर अब आ, काम करने की जरूरत है? मैं बात करता हूं कितनी भर्तियां आएंगी, अगर आएंगी भी तो। मामा जो है वो एक लाख भर्ती का जो वादा करते हैं, एक लाख भर्तियों का वादा करते हैं, क्या वो एक लाख भर्तियां पूरी आएंगी? इक्यावन हजार शिक्षक भर्तियों का चल रहा है अभी जैसे यूट्यूब पे, है ना, मैंने बहुत सारे चैनल देखे जिसमें बोल रहे हैं कि इक्यावन हजार जो है वो शिक्षक भर्तियां आएंगी। तो क्या सही में ये इक्यावन हजार शिक्षक भर्तियां आएंगी? और आएंगी तो कब आएंगी और कैसे इसकी भर्ती प्रक्रिया होगी? क्या फिर से किसी ऐसी एजेंसी को तो ये नहीं सौंप दिया जाएगा जो भ्रष्ट हो, जिसमें घोटाले हों? क्योंकि व्यापम का ये पुराना नियम रहा है या पुराना मतलब अंदाज रहा है कि वो ऐसी आ, उनको भर्ती प्रक्रिया परीक्षा करवाने का टेंडर देती है जो ऑलरेडी करप्ट है, जिनके ऊपर करप्शन के चार्जेस लगे हुए हैं, ऐसी कंपनियों को ठेके देती है। जैसे कि इसी बार हुआ, कांस्टेबल में भी ऐसे ही एजेंसी को उठा के ठेका दे दिया गया, शिक्षक पात्रता की जो भर्ती हुई परीक्षा हुई उसमें भी ऐसे दिया, उसमें घोटाले का भी हुआ, लेकिन जांच हुई, जांच में कुछ हुआ ही नहीं, कहा गया कि सब क्लियर है। तो ऐसी चीजें जो है मध्य प्रदेश में आज से नहीं, विगत 2014 से देखने को मिलती हैं। एक बहुत अच्छी सीरीज थी, मैंने पिछले वीडियो में भी आपको बताया था, विसल ब्लोअर। उस सीरीज में पूरा खोल के रख दिया गया है कि कैसे सीट्स बिक जाती है, है ना। तो ये जो है सरकार अगर इस जो आंदोलन हुआ, सरकार को ना इस मुद्दे पर बच्चों ने क्या किया है, घेरा है। बच्चों की जो मांगे हैं वो क्या है भाई, निष्पक्ष रूप से भर्ती प्रक्रिया हो, ईमानदारी से एग्जाम कंडक्ट करवाया जाए, ईमानदारी से उसका रिजल्ट दिया जाए। तो क्या ये मध्य प्रदेश में संभव है? बिल्कुल संभव है। अगर छात्र चाहें तो ये संभव है। अगर ऐसे ही आंदोलन वक्त वक्त पर होते रहे, ऐसे ही इन घोटालों के लिए आवाजें उठती रही और एकदम एकता के साथ साथ आवाज उठी, जैसे इस बार हुआ। कई बार होता है बच्चे आंदोलन करते हैं, जेलों में ज्ञापन दिए जाते हैं, लेकिन वो जो पूरा सपोर्ट है वो देखने को नहीं मिलता है। लेकिन जो कल आंदोलन हुआ तो उसमें मुझे लगा कि हाँ यार ये बहुत अच्छा हुआ, इसमें काफी बच्चे जो हैं बढ़ चढ़कर हिस्सा ले रहे हैं और लेना भी चाहिए, गलत नहीं है। ये छात्र सिर्फ अपने लिए रोजगार नहीं मांग रहे हैं, बहुत सारे लोगों के लिए रोज, रोजगार मांग रहे हैं। मैं बात करूं चाहे कोचिंग संस्थानों की, लाइब्रेरी वालों की, मैस वालों की, हॉस्टल वालों की, जो बाहर आके पढ़ते हैं बच्चे, तो उस शहर की जो अर्थव्यवस्था है कहीं ना कहीं इन बच्चों से भी जुड़ी हुई है। तो ये सभी के लिए रोजगार की मांग कर रहे हैं, कोई गलत मांग नहीं है। तो समर्थन जो है वो सभी का मिलना चाहिए इन मुद्दों पर। और जो मुझे लगा कल मिलते हुए दिखा भी, कई कोचिंग संस्थान वाले भी इस पैदल मार्च में शामिल हुए, मुझे अच्छा लगा, बहुत अच्छा लगा, क्योंकि ऐसा ही होना चाहिए। क्योंकि मध्य प्रदेश की भर्तियों के कारण बच्चा जो है ओवर एज हो गया, कई बच्चों ने आत्महत्या तक कर ली। ऐसी हम लोगों ने बहुत सारी न्यूज़ेस देखी जो ऐसा ही भर्ती ना आने के कारण कई बच्चों ने आत्महत्या कर ली जो इतने साल से तैयारी कर रहे थे। कई लोगों ने अपनी तैयारी छोड़ के वापस अपने बिजनेस में लग गए, खेती बाड़ी में लग गए। तो बहुत सारी चीजें हुई इन पांच सालों में भर्ती ना आने के कारण। अब अगर भर्तियां नहीं आती हैं तो अगला कार्यक्रम क्या होगा? चुनाव भी हैं 2023 में, और चुनाव में तो अच्छे अच्छे वादे जो हैं वो पूरे होने लगते हैं।
2014 का एक किस्सा याद है मुझे, जब कांग्रेस सत्ता से जा रही थी, मोदी लहर चल रही थी, उस समय सिलेंडर का जो सब्सिडी था वो बढ़ा के 11 सिलेंडर कर दिया गया था। तो ये चीजें होती रहती हैं जब चुनाव नजदीक आते हैं। जिस जिस मुद्दों पर सरकार को आप घेरते हो चुनाव पर वो वो मुद्दे उभर के आते हैं और वो वो सॉल्व होने लगते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि इस आंदोलन से सरकार के कानों में जो है वो जूं तो रेंगी होगी और इस साल 2022 में कम से कम नोटिफिकेशन तो ही जारी होंगे, और नोटिफिकेशन भी जारी होंगे तो ये हम लोगों के लिए बहुत बड़ी जीत होगी कि हाँ सरकार ने हमारी बात सुनी और नोटिफिकेशन जारी किए। मैं बुराई नहीं करूंगा इस सरकार की, बहुत अच्छी सरकार है ये, बहुत टाइम पहले बहुत अच्छे से वैकेंसी निकाली है, लेकिन क्या है ये थोड़ा सा सो गए हैं अभी, अभी क्या नींद में है, अभी नींद से जागेंगे ये, क्योंकि 2017 तक तो अच्छी से भर्तियां आई हैं, नो डाउट बहुत अच्छी अच्छी भर्तियां आई हैं, टाइम से सब हुआ है 2017 से पहले तक। 2017 के बाद से क्या पांच साल की गहरी नींद में चली गई थी सरकार, बीच में क्या सरकार चेंज भी हुई, उस चक्कर में भी दिक्कतें आई, तो पांच साल की गहरी नींद से अब सरकार उठेगी। तो होप सो, जो उम्मीद है मुझे कि 2023 में आपका जो भर्तियां हैं वो जो हैं वो सुचारू रूप से आएंगी और 2023 में जो है आपकी मांगे जो हैं वो साकार होती हुई दिखेंगी, भर्तियां आते हुए दिखेंगी, सिलेक्शन होते हुए दिखेंगे। तो ऐसे ही इस आंदोलन से जुड़े रहिए। जो बच्चे अभी तक आंदोलन से नहीं जुड़े हैं उनसे भी निवेदन करना चाहूंगा इस आंदोलन से जुड़े, अपनी आवाज जो है सरकार के समक्ष रखें और सरकार से अपने हक की मांग करें जो आपका हक है कि आप जो टाइम से वैकेंसी है कम से कम वो निकालिए। पद का कोई वो नहीं है कितने पद आ रहे हैं क्या आ रहे हैं, लेकिन समय से ये जो भर्ती प्रक्रिया है वो अगर पूर्ण होगी तो मध्य प्रदेश के अधिकतर जो छात्र हैं उनको रोजगार मिलेगा, उनको बाहर नहीं जाना पड़ेगा मध्य प्रदेश के, और वो मध्य प्रदेश में रहकर अपने माँ बाप के करीब रहकर ही यहाँ पे जो है रोजगार पा सकेंगे। साथ ही साथ सरकार और अच्छे काम भी कर रही है, लोन भी बांट रही है भाई अपना स्वरोजगार योजना के तहत, ये बहुत अच्छे अच्छे काम कर रही है सरकार। तो सरकार जो पांच साल से भर्ती परीक्षाओं के लिए सो गई है, तो इसके लिए भी अगर सरकार उड़ जाए ना तो बहुत अच्छा होगा भाई। आंदोलन से कहीं ना कहीं जू रहेंगी और सरकार उठेगी, ऐसा मेरा मानना है। NEYU का फिर से एक बार धन्यवाद जो इतना बेहतरीन आंदोलन उन्होंने किया और इस सरकार के कानों तक ये आवाज पहुंचाई कि मध्य प्रदेश के छात्रों को क्या चाहिए, अब वैकेंसी चाहिए। तो मैं सभी छात्रों का दिल से धन्यवाद करना चाहता हूं जो कल जुड़े, कल इस आंदोलन से जुड़े और अभी तक जुड़े हुए हैं, जो सत्याग्रह में बैठे हुए हैं, इतनी तकलीफ होने के बाद भी सारी चीजें वो कर रहे हैं मैनेज। तो ऐसे छात्रों को नमन करता हूं जो दूसरे छात्रों के लिए इतनी मेहनत कर रहे हैं, अपने भविष्य के लिए मेहनत कर रहे हैं, सभी के भविष्य के लिए मेहनत कर रहे हैं। तो ऐसा ही लगे रहिए, all exam place की पूरी टीम आपके साथ है। 2023 आप छात्रों का होगा, जैसा आप लोग मेहनत कर रहे हैं। 2023 में मोस्टली भर्तियां जो है मध्य प्रदेश में वो मेरे को देखने को मिलेंगी, ऐसा मेरा मानना है। और आप लोग मेहनत करते रहिए, तैयारी भी करते रहिए इसी के साथ साथ, क्योंकि तैयारी नहीं होगी तो सिलेक्शन कैसे होगा। तो तैयारी भी जारी रखिएगा, आंदोलन भी जारी रखिएगा, तो ये दोनों चीजों को साथ में लेकर चलिए। और 2023 में अपनी नौकरी की तलाश में जो आप निकले हैं, 2023 में उसको पूरी कर लीजिए, क्योंकि उम्मीद है कि 2023 में काफी सारी भर्तियों की जो है वो परीक्षाएं होंगी और 2022 के एंड तक, अंत तक नोटिफिकेशन की जो है बाढ़ आ जाएगी। और अभी भी न्यूज़पेपर में मैं देखता रहता हूँ, काफ़ी सारे ऐसे नोटिफिकेशन आ रहे हैं, अभी पदों के बारे में जानकारियां ली जा रही हैं अन्य विभागों से। तो बहुत सारे ऐसे पद हैं जो खाली होने वाले हैं और जो खाली हैं उन पे भर्ती प्रक्रिया चालू होने वाली है। तो तैयारी में लगे रहें, अपनी आवाज़ को सरकार के समक्ष उठाते रहें। हम साथ हैं, all exam place का पूरा परिवार साथ है और हमेशा ऐसे ही साथ रहेंगे। और आप लोग भी ऐसे ही मेहनत करते रहिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। भर्तियां आएंगी, तैयारी में लगे रहें। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।